नमस्कार, स्वागत है आपका Satya Hindi डॉट कॉम पर। मैं हूं नीलू व्यास और एक बार आपके साथ फिर से जुड़ रही हूं आपके पसंदीदा कार्यक्रम aaj ka agenda में, जहां पर मैं लेकर आती हूं आपके लिए दिन भर की तीन बड़ी खबरों का विश्लेषण। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने के पहले आपको बताना चाहती हूं कि अब आप Satya Hindi का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर पे, जिससे आपको और सहूलियत होगी और Satya Hindi को आप ऐप पर फॉलो कर सकते हैं। तो भूलिएगा नहीं, प्लीज आप Satya Hindi का ऐप जरूर डाउनलोड करें। अब बात करते हैं आज के एजेंडा की तीन स्टोरीज। कौन कौन सी स्टोरीज हैं आज की लिस्ट में? पहली स्टोरी है किसान आंदोलन की, किस तरीके से आज किसानों ने हाईवेज को और टोल प्लाजाज को फ्री किया, हाईवे को जैम किया। उन सारी गतिविधियों को आपको बताऊंगी कि क्या कुछ हुआ आज किसान आंदोलन से जुड़ी हुई खबरों में। हमारी दूसरी खबर है किस तरीके से किसान आंदोलन के खबरों का हेडलाइन मैनेजमेंट सरकार करती आई है। इसके पहले भी हमने आपको बताया है और अब इसके पुख्ता सबूत मिले हैं। न्यूज लॉन्ड्री ने एक ऐसी खबर की है जिससे आपको पता चलेगा कि कुछ टीवी चैनल्स और कुछ वेबसाइट्स ने खासकर मैनेज किया है और ये बताया है कि नहीं देखिए इतने सारे किसान हैं जिनको इन कृषि कानून से फायदा हो रहा है। तो किस तरीके से सरकार इन खबरों को प्लांट करा रही है उसके डिटेल्स आपको बताऊंगी। और तीसरी खबर है पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की एक किताब है the presidential years, जो कि जनवरी में लॉन्च होने वाली है और उस बुक के एक्सर्प्ट्स के बारे में आपको बताएंगे और जब वो आप सुनेंगे तो आपको लगेगा कि शायद कांग्रेस की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली खबर से। बात करते हैं किसान आंदोलन की। आज बारह दिसंबर है और जो किसानों ने सरकार के प्रस्ताव को ठुकराने के बाद जो फैसला लिया था उनमें ये कहा था कि बारह दिसंबर को वो चक्का जाम करेंगे और जितने भी टोल प्लाजाज हैं उनको फ्री कर देंगे। तो आज जो खबरें आ रही हैं कि दिल्ली जयपुर हाईवे पे खासकर जो कोटपुतली के इलाके हैं, आसपास के इलाके, वहां पर सुरक्षा बलों की तैनाती बढ़ा दी गई है। खबरें ऐसी भी आ रही हैं कि बहुत सारे किसान और भी राज्यों से यहाँ आने वाले हैं। और रही बात टोल प्लाजाज की, तो अंबाला और करनाल के कुछ टोल प्लाजाज हैं जिनको किसानों ने फ्री कर दिया है। जो पैसेंजर्स हैं जो आ जा रहे हैं उनको वहां पर खड़े होकर ये बोला जा रहा है कि वो टोल नहीं पे, पे करेंगे। तो लेकिन किसानों का ये मानना है कि ये आंदोलन अब वो और ज्यादा तेज करेंगे। हालांकि आज किसानों ने ये भी कहा कि एम एस पी गारंटी bill की बात कही है और ये कहा है कि लिखित में आश्वासन से काम नहीं चलेगा, बल्कि किसानों को अब एम एस पी सब्जी, फल, अनाज और सारी चीजों पर सरकार को देना पड़ेगा और इसके लिए एम एस पी गारंटी bill लानी पड़ेगी। इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फिक्की का एक इवेंट था जिसके दौरान उन्होंने फिर से एक बार किसानों को आश्वासन दिलाने की कोशिश किया कि किसान मंडी से बाहर भी अपना अनाज बेच सकते हैं और उन्होंने कहा कि ये जो कृषि कानून है ये किसी भी तरीके से किसानों का नुकसान नहीं करेंगे। तो उन्होंने किसानों को एक बार फिर से रीच आउट करने की कोशिश की है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक तरफ से रीच आउट करते हैं, लेकिन कल शाम को जिस तरीके से खबरें आ रही थी और सरकार के जो अपने मंत्री हैं वो जिस तरह से बार बार ट्वीट के जरिए ये बता रहे थे कि अब किसानों के आंदोलन को अल्ट्रा लेफ्ट और माओइस्ट ने हाईजैक कर लिया है, तो आज उसी की एवज में राकेश टिकैत जो भारत भारतीय किसान यूनियन के नेता है, उन्होंने कहा कि अगर माओइस्ट और अल्ट्रा लेफ्ट एलिमेंट्स ने इस आंदोलन को हाईजैक कर लिया है तो केंद्र के पास बल है, उनके पास एजेंसीज हैं, वो ऐसे तत्वों तथ्यों को आकर क्यों नहीं पकड़ लेते। तो ये सारी खबरें छन छन कर आ रही हैं। विपक्षी पार्टीज ने भी अपनी अपनी जो आवाज है उसको बुलंद कर लिया है। लेफ्ट का सपोर्ट है, उधर राहुल गांधी ने भी लगातार ट्वीट किया है और सरकार की कड़ी निंदा की है कि ये जो कृषि कानून है वो किसानों के भविष्य के लिए बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है और सरकार आंख बंद करके चल रही है। तो कहीं ना कहीं सर बिल्कुल जो एक गतिरोध की स्थिति है वो बनी हुई है। सरकार ने ये साफ कहा है कि वो पीछे नहीं हटेंगे, कानून को पीछे नहीं, कृषि कानून को वो वापस नहीं लेंगे। और हालांकि दो दिन पहले ही किसान नेताओं ने कहा था कि दोनों को पीछे हटना पड़ेगा, किसानों को पीछे हटना पड़ेगा और सरकार को भी पीछे हटना पड़ेगा। लेकिन अब ऐसा लगता है कि सरकार किसान तब तक नहीं मानेंगे जब तक ये तीनों कानून वापस नहीं लिया जाता है। आ, इस पर आपका क्या फीडबैक है जरूर बताइएगा। लेकिन जो गतिरोध की एक स्थिति है वो बनी हुई है। अभी चौदह दिसंबर भी आपको ध्यान होगा कि चौदह दिसंबर को देश भर में प्रदर्शन होगा और जगह जगह पर लोग इस चीज के लिए आवाज उठाएंगे। लेकिन जो सिंघू और टीकरी बॉर्डर है, जिसे हम एपी सेंटर कहते हैं इस पूरे किसान आंदोलन का, वहां पर सुरक्षा बलों को बढ़ा दिया गया है और भारी तादाद में और राज्यों से भी किसान दिल्ली की तरफ चल रहे हैं। हालांकि दिल्ली गाजिया बॉर्डर के पास भी पुलिस की तैनाती बढ़ा दी गई है ताकि किसानों को ना आने दिया जाए। तो बस अब यही हम कामना कर सकते हैं कि कोई अप्रिय घटना ना हो। लोग अंदेशा ये लगा रहे थे कि हो सकता है कि किसानों के ऊपर लाठीचार्ज हो जाए, लेकिन वो गलती सरकार एक बार कर चुकी है कि आंसू गैस के गोले फेंके थे, वाटर कैनन से बौछारें की थी इस ठंड में। और अगर सिंघू और टीकरी बॉर्डर की हम बात करें तो ऑलरेडी वहां पर किसान इस ठिठुरती ठंड में खुले में बैठे हुए हैं और वो आंदोलन कर रहे हैं और उनकी एक ही डिमांड है कि इन तीनों कानून को वापस लिया जाए। लेकिन सरकार का ये मानना है कि नहीं, वो वापस नहीं लेगी, बल्कि वो अमेंडमेंट्स के लिए तैयार है, जिसके लिए किसान बिल्कुल भी तैयार नहीं है। तो गतिरोध बना हुआ है, कैसे इसका रास्ता निकलेगा ये अभी किसी के भी समझ में नहीं आ रहा है। हालांकि नरेंद्र सिंह तोमर, पीयूष गोयल, सारे केंद्रीय मंत्री आकर और ए एन आई के जरिए या किसी साउंड बाइट के जरिए किसानों तक पहुंचने की कोशिश जरूर कर रहे हैं, लेकिन किसानों ने भी ठान ली है कि वो पीछे नहीं हटेंगे। तो ऐसे में रास्ता क्या निकलता है ये अभी कहना बहुत मुश्किल है, लेकिन एक बात तो तय है कि मोदी सरकार की नाक में इन किसानों ने दम कर दिया है और शायद ही इतनी बड़ी चुनौती मोदी सरकार को पिछले छह सालों में किसी ने खड़ी की होगी जो कि इन किसानों ने खड़ी की है। अब बस ये देखना है कि अगर मनमोहन सिंह की सरकार अगर अन्ना आंदोलन को नहीं भांप पाई थी तो क्या यही गलती नरेंद्र मोदी की सरकार भी करेगी। इस पर आपका क्या सोचना है, फीडबैक जरूर दीजिएगा। मैं आगे चलती हूं। अगली खबर भी हमारी किसान आंदोलन से ही जुड़ी हुई है, लेकिन किस तरीके से किसान आंदोलन से जुड़ी हुई खबरों को सरकारी जो महकमा है वो कैसे मैनेज कर रहा है, मीडिया में स्टोरीज को कैसे प्लांट करा रहा है। न्यूज लॉन्ड्री ने एक आज खबर छापी है जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है कि न्यूज लॉन्ड्री ने कुछ तीन रिपोर्टर्स से, तीन जर्नलिस्ट से बात किया जिनके जरिए ये पता चला कि सूचना और प्रसारण मंत्री के ऑफिस से, यानी कि prakash javadekar के ऑफिस से, जो उनके पी एस हैं सत्यनारायणन, उन्होंने सभी जर्नलिस्ट को एक लंबी चौड़ी व्हाट्सएप ग्रुप एक बना हुआ है, उस व्हाट्सएप ग्रुप में उन्होंने कुछ फार्मर्स की लिस्ट भेजी है, कुछ किसानों की लिस्ट भेजी है और साथ में उनकी सफलताओं की कहानियां की। ये देखिए, कृषि कानून इन किसानों के लिए बहुत कारगर रहा है और आप इसको छाप सकते हैं। तो ये कुछ मीडिया वेबसाइट्स ने इसको छापा, कुछ ने नहीं छापा, लेकिन ताजुब की बात यह हुई कि इंडिया टुडे ने ये स्टोरी की तीन दिसंबर को। इंडिया टुडे ने जब ये स्टोरी किया उसके बाद साउंड बाइट्स चली उन किसानों की, उसके बाद राहुल कंवल ने ट्वीट भी किया और जब लोगों से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये ग्राउंड पर इंडिया टुडे को ये किसान नहीं मिले थे, बल्कि ये लिस्ट सूचना और प्रसारण मंत्री के तरफ से दी गई थी कि आप लोग इन किसानों से बात कर ले और ये किसानों की सफलताओं की कहानियां हैं और ये वो दिखाएंगी कि सरकार ने जो कृषि कानून के बारे में निर्णय लिया है वो सही है। सिर्फ इंडिया टुडे ही नहीं, सी एन एन न्यूज अठारह ने भी इस तरीके की स्टोरी की थी। इंडिया टुडे ने तो प्राइम टाइम शो किया, सी एन एन न्यूज अठारह ने भी इस स्टोरी को किया कि किस तरीके से किसानों की सफलताएं हैं और आधार क्या था, ये व्हाट्सएप लिस्ट जो कि आ, सारे जर्नलिस्ट को दी गई है। उसके बाद डी डी ने भी किया। दूरदर्शन तो पब्लिक ब्रॉडकास्टर है, वो तो मानी सी बात है कि उनके आला कमान है prakash javadekar, सूचना प्रसारण मंत्री, तो उनको तो जो चीज दी जाती है वो खुद बनाते हैं डी डी, तो डी डी पर भी इस तरीके की स्टोरी हुई है। तो आज मसला ये नहीं है कि किन किन चैनल्स ने किया। इंडिया टुडे का एक एक समय था जब इंडिया टुडे बेबाक और बिल्कुल सरकार के आगे न झुकने वाला एक ग्रुप था। आज उसकी क्या मजबूरी है मैं उसमें नहीं जाना चाहती हूं, लेकिन जो बार बार इस तरीके के एलिगेशंस लगते हैं कि मोदी सरकार अपनी हेडलाइंस को मैनेज करता है, तो ये इसका जीता जागता एग्जाम्पल है कि आप स्टोरीज अगर आपके फेवर में नहीं है तो आप कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स को खड़े करिए जो कि सरकार के फेवर में बोलेंगे और उस लिस्ट को आप मीडिया ग्रुप्स में भेज दीजिए। जो मीडिया का वेस्टेड इंटरेस्ट है वो छापेगा, जो मीडिया सरकार के फेवर में बोलता है वो छापेगा, और जो सरकार के फेवर में नहीं बोलता है तो वो शायद नहीं छापेगा। तो डी डी ने ये स्टोरी किया, सी एन एन न्यूज अठारह ने किया, इंडिया टुडे ने किया। लेकिन इस स्टोरी के बाद जब न्यूज लॉन्ड्री ने प्रतिक्रिया लेनी चाहिए prakash javadekar की, तो उनकी तरफ से या उनके ऑफिस से अभी तक कोई जवाब नहीं आया है। तो ये जीता जागता एग्जाम्पल है कि किस तरीके से सरकार को भी ये लग रहा है कि उसको मीडिया अगर ये मैनेज नहीं कर पाएंगे इस कृषि कानून में और किसानों के आंदोलन में, तो शायद चीजें हाथ से बाहर निकल सकती हैं। इसलिए अब सरकार स्टोरीज को प्लांट करवा रही है। तो सरकार का पूरा कम्युनिकेशन नैरेटिव देखिए, उनके मंत्री ये कहते हैं कि इस पूरे किसान आंदोलन को हाईजैक कर लिया है माओइस्ट ने और अल्ट्रा लेफ्ट ने। फिर किसानों को क्या बताया जाता है कि ये खालिस्तानी है और पाकिस्तानी है, कुछ लोग ऐसा बोलते हैं। और फिर दूसरी तरफ हम मीडिया में स्टोरीज प्लांट करा रहे हैं। तो पूरा नैरेटिव देखिए कि ये किस तरीके से बनाया जा रहा है कि सरकार की एक ही लाइन है, अगर वो सरकार कन्विंस नहीं कर सकती तो मोदी सरकार क्या करती है, डिस्क्रेडिट करती है और फिर स्टोरीज को प्लांट कराती है। और जो जो जर्नलिस्ट, जो प्लायंट ग्रुप्स हैं, जो कि बहुत आसानी से मुड़ जाते हैं, घूम जाते हैं जिन्हें कहा जाए, तो वो स्टोरीज चला भी देते हैं क्योंकि उन्हें सरकार को खुश रखना है। तो आप देखिए India Today, C N N news अठारह और डी डी न्यूज, इन तीनों चैनल्स ने इन स्टोरीज को किया है, स्टोरीज को प्लांट किया गया है और ये बता रहे हैं कि देखिए ये कृषि कानून उस कुछ जो जो कुछ पच्चीस या तीस किसानों की जो लिस्ट है उसके जरिए वो ये बताना चाह रहे हैं कि देखिए किसान खुश हैं, लेकिन जमीनी हकीकत क्या है वो उससे दिखाने से कोई मतलब नहीं है। इस स्टोरी पर आपका क्या फीडबैक है जरूर बताइएगा। मैं आगे चलती हूँ। आइए बात करते हैं पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की एक आने वाली किताब पर जिसका नाम है the presidential years. ये किताब का लॉन्च जनवरी में है, लेकिन इस किताब के कुछ एक्सर्प्ट सामने आए हैं जिसमें प्रणब मुखर्जी ने ये लिखा है कि दो हज़ार चौदह का चुनाव कांग्रेस इसलिए जीती क्योंकि मनमोहन सिंह और सोनिया गांधी उसे ठीक से मैनेज नहीं कर पाए। इसके अलावा प्रणब मुखर्जी ने यह भी लिखा है कि अगर दो हज़ार चार में उन्हें प्रधानमंत्री बनाया गया होता तो शायद दो हज़ार चौदह का चुनाव कांग्रेस नहीं हारती। इसके अलावा मोदी के बारे में भी प्रणब मुखर्जी ने कहा है, मोदी की तुलना एक तानाशाह से की है और ये कहा है कि उनकी तानाशाही के वजह से, खासकर जो उनका पहला टेन्योर है उसकी वजह से जुडिशरी और और लेजिस्लेचर के बीच में बहुत सारे डिस्टेंसेस बढ़ गए हैं। साथ में मोदी सरकार ने जहां जहां पर राष्ट्रपति का शासन लागू किया है उस पर भी सवाल खड़े किए गए हैं। उस पर डिमोनेटाइजेशन, जिस तरीके से नोटबंदी का फैसला लिया गया था, उसका मेंशन है। तो कहीं ना कहीं आज इस किताब के एक्सर्प्ट्स आने के बाद कांग्रेस को जवाब देना मुश्किल हो जाएगा। कांग्रेस ऑलरेडी पस्त पड़ी हुई है। आपने देखा था बिहार चुनाव के बाद किस तरीके से जो वरिष्ठ नेता कांग्रेस के कपिल सिब्बल हैं, उन्होंने खुलकर बोला कि कांग्रेस में आत्मविश्लेषण नहीं होता, जिसके बाद से कांग्रेस को जवाब देना मुश्किल हो गया है। उसके बाद कई नेता इस चीज को लेकर बोल चुके हैं कि कांग्रेस में आत्ममंथन नाम की चीज नहीं है और ऐसा लग रहा है कि जो गांधी परिवार है वो बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है, जिसका प्रमाण समय समय पर देते रहते हैं। अब जब ये खबरें आ रही हैं कि शरद पवार को यू पी ए का चेयरपर्सन बनाने की बात कही जा रही है, तो ये कहीं ना कहीं इस बात को सब्सटैंशिएट करता है और वैलिडेट करता है कि कांग्रेस एज अ पार्टी बिल्कुल कमजोर हो गई है। इस समय लीडरशिप की एक बहुत बड़ी क्राइसिस है, कोई नेता नहीं है जो कि पार्टी को एकजुट होकर लेकर चल सके। तो प्रणब मुखर्जी एक ऐसे ट्रबल शूटर माने जाते थे कि कांग्रेस में कोई भी प्रॉब्लम होगी तो वो उस प्रॉब्लम को हैंडल करने के लिए तैयार थे। मनमोहन सिंह की सरकार में वो वित्त मंत्री रह चुके हैं और उन्हें ट्रबल शूटर का नाम दिया गया था कि कोई भी क्राइसिस आएगी तो प्रणब मुखर्जी के हाथ में अगर वो क्राइसिस जाएगी तो उसका निवारण हो जाएगा। तो इन सारी बातों को प्रणब मुखर्जी ने लिखा है, लेकिन सवाल वही आ जाता है कि ये तो एक किताब थी प्रेसिडेंशियल ईयर्स हम जिसकी बात कर रहे हैं। प्रणब मुखर्जी ने अपनी बातें कहीं, अपनी अपनी जो मन में उनकी जो चीजें चल रही थी उनको लिखा, जैसे कि अगर उन्हें प्रधानमंत्री बनाया गया, गया होता तो दो हज़ार चौदह का चुनाव कांग्रेस नहीं हारती। तो ये सब बहुत इंटरेस्टिंग एक्सर्प्ट्स हैं पढ़ने के लिए। लेकिन कांग्रेस के सामने जो एक बड़ा सवाल खड़ा है, जो एक लीडरशिप क्राइसिस का सवाल खड़ा है कि आज यू पी ए के अंदर एक इतनी बड़ी क्राइसिस नजर आ रही है कांग्रेस के फ्रंटलाइन पे ना होने से, कि अब आज जो सुर तेज हो गए हैं कि शरद पवार एक ऐसे नेता हैं जो हो सकता है कि यू पी ए के सारे जो सहयोगी दल हैं उनको शायद एकजुट होकर कर सके। तो बार बार इस बात को लेकर आवाजें उठ रही हैं कि शरद पवार को अब यू पी ए का चेयरपर्सन बनाया जाए। लेकिन सवाल यह है कि आज सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी आज बिल्कुल बैक स्टेज में क्यों चले गए हैं, क्यों नहीं बोल रहे हैं, आ, ये बात समझ में नहीं आ रही है, जबकि कांग्रेस की अंदरूनी क्राइसिस और जो कलह है पार्टी की वो दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। तो ये सारे सवाल इस समय खड़े हैं, लेकिन इसका जवाब हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा ये तो कहना मुश्किल है। लेकिन आज एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस कांग्रेस के सामने जरूर खड़ा हो गया है। तो आज की एजेंडा की तीन स्टोरीज में इतना ही। आप मुझे ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, मेरा ट्विटर हैंडल है at Neelu three one seven. और जाते जाते एक बार आपको फिर से याद दिलाना चाहती हूं कि गूगल प्ले स्टोर से आप satya hindi का ऐप जरूर डाउनलोड करें। Thank you so much.
Satya Hindi का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।